Hi guys, good morning, welcome to my Pathshala. मैं राजन दुबे आप सभी का पाठशाला पे स्वागत करता हूं। पहले हम लोग अपनी क्लास का शेड्यूल देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। ठीक, ओके फ्रेंड्स, तो आप लोगों ने क्लास का शेड्यूल देख लिया। अब इसके लोग इसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे अपने संविधान के अगले लेक्चर पे। कॉन्स्टिट्यूशन को आगे बढ़ाते हैं हम लोग कि अभी तक क्या क्या पढ़ा आपने। अभी तक आपने पढ़ा था constitutional development पढ़ा, उसके बाद आपने प्रियम्बल पढ़ा, प्रियम्बल के बाद आपने स्टेट और यूनियन टेरिटरीज पढ़ी, और उसके बाद आप लोगों ने सिटीजनशिप पढ़ा। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मौलिक अधिकार। क्या पढ़ेंगे? मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट्स। तो फंडामेंटल राइट्स पढ़ने के लिए इसके दो कॉन्सेप्ट हैं, दो तरीके हैं इसके कि इनमें क्या क्या हमें पढ़ना है। मैंने पहले भी बताया कि डिपेंड ये नहीं करता कि हमने कितना पढ़ा, डिपेंड ये करता है कि हमने क्या पढ़ा, जो पढ़ा वो काम का है कि नहीं है। क्लियर? तो जब हम फंडामेंटल राइट्स पढ़ते हैं तो इसे दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं। ठीक, एक तो इसके इसका इतिहास, सबसे पहले आते हैं इसके इतिहास पर कि मौलिक अधिकार कहाँ से शुरू हुआ, क्या इसकी हिस्ट्री रही, कहाँ से आया मौलिक अधिकार। और दूसरी बात हम लोग पढ़ेंगे भारत में मौलिक अधिकार, भारत में मौलिक अधिकार। तो इसे हम दो सेक्शन में बांटेंगे। पहली बात कि एक तो हम पढ़ेंगे मौलिक अधिकार का इतिहास इंडिया में भी और वर्ल्ड में भी। इतिहास के दो सेक्शन होंगे, एक विश्व में कहाँ से आया ये और दूसरा भारत में। ठीक, तो इतिहास के सेक्शन में फंडामेंटल राइट्स कहाँ से आया, कैसे ओरिजिन हुआ और भारत में कैसे कैसे डेवलप हुआ, कौन रहा इसके लिए रिस्पॉन्सिबल, क्या हिस्ट्री रही, कब से डिमांड क्रिएट हुई फंडामेंटल राइट्स की, इन सारे मुद्दों पर हम लोग इस क्लास में चर्चा करेंगे। और अपने अगले सेशन में हम लोग देखेंगे भारत के संविधान में मौलिक अधिकार का जो वर्णन है उसमें क्या क्या बताया गया है और किन किन आर्टिकल्स में क्या क्या है। तो इसे हम इसमें हम आर्टिकल वाइज पढ़ेंगे, इसमें हम सारे आर्टिकल्स पढ़ेंगे और इसमें हम लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं फंडामेंटल राइट्स की। ओके, तो let's start. आज हम लोग शुरू करेंगे भारत में और विश्व में मौलिक अधिकारों का इतिहास। ओके, तो जल्दी से आप लोग मैक्सिमम लाइव आ जाइए और हम लोग स्टार्ट करते हैं ये सेशन। ओके, तो सबसे पहली बात है इतिहास कि विश्व में मौलिक अधिकार कहां से शुरू हुए। ठीक, तो दुनिया में सबसे पहले मौलिक अधिकारों की चर्चा की गई कहां पर? ब्रिटेन में की गई। कहां पर की गई? ब्रिटेन में की गई। कब? बारह सौ पंद्रह, ट्वेल्व फिफ्टीन में। और इस समय ब्रिटेन का सम्राट हुआ करता था सम्राट जॉन। कौन था सम्राट? सम्राट जॉन हुआ करता था ब्रिटेन का सम्राट। और यहीं से मौलिक अधिकारों की शुरुआत मानी जाती है। कारण उसका है, मौलिक अधिकारों के शुरू होने के पीछे एक कारण है। कारण, जब राजतंत्री व्यवस्था चल रही हो, जब डेमोक्रेसी ना हो और राजतंत्री व्यवस्था हो तो राजा जो है वो केंद्र में होता है। कहाँ होता है राजा? केंद्र में होता है। और इसी राजा के सगे संबंधियों और अनुचरों द्वारा ही राज्य की छोटे छोटे प्रांतों की व्यवस्था चलाई जाती है। अब ये छोटे छोटे जो प्रांत हैं, मान लीजिए किसी राज्य में चार प्रांत हैं, ए बी सी और डी। ये चार प्रांतों में राजा तो केंद्र में बैठ के चारों प्रांत के जो इसके प्रतिनिधि हैं उन्हें आदेश दे रहा है, बट समस्या ये आती है कि राजा ने आदेश कुछ और दिया और प्रांत में उनके जो प्रतिनिधि हैं उन्होंने उस आदेश को हूबहू पालन नहीं किया और जनता से गलत तरीके से टैक्सेशन किया या स्वयं के लाभ के लिए प्रेरित होकर के तमाम ऐसे कार्य होते रहे। इन सारी चीजों से रूबरू होने के बाद, इन सारी चीजों को जानने के बाद सम्राट जान ने नागरिकों तक सीधे पहुंचने का प्रयास किया और जब नागरिकों तक सीधे पहुंचने का प्रयास किया तो उसी कड़ी में उन्होंने नागरिकों के लिए क्या किया, एक अधिकार पत्र जारी किया। क्या जारी किया? एक अधिकार पत्र, जिसे आप क्या कहते हैं, मौलिक अधिकारों का मैग्ना कार्टा कहेंगे। ठीक, तो राजा केंद्र में है, प्रांत में उसके प्रतिनिधि हैं, तो प्रतिनिधियों की गड़बड़ी जब राजा तक पहुंचती है तो राजा कुछ ना कुछ कदम उठाता है और उसी में बारह सौ पंद्रह में ये पहला कदम विश्व में उठाया गया जो ब्रिटेन के सम्राट के द्वारा उठाया गया। सम्राट जान ने अपने नागरिकों को क्या दिया? अधिकार पत्र दिया, अधिकार पत्र दिया। और यह अधिकार पत्र सबसे पहले कब दिया गया? बारह सौ पंद्रह में दिया गया। और इस अधिकार पत्र को मौलिक अधिकारों का क्या कहते हैं? मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा कहते हैं। क्लियर? तो क्वेश्चन बार बार बना बना हुआ है कि मौलिक अधिकारों का मैग्ना कार्टा कब आया? तो बारह सौ पंद्रह ट्वेल्व फिफ्टीन में आया। किसने जारी किया? ब्रिटेन के सम्राट जॉन ने जारी किया और इसे हिंदी में क्या कहेंगे? अधिकार पत्र कहेंगे। ओके, तो यहां से शुरू हुआ मौलिक अधिकार। लेकिन अब देखते हैं कि भारत में कैसे पहुंचा, यहां पे डिमांड रही तो क्या पे कुछ सुधार हुआ या नहीं। ठीक, ये ओरल था, ये जो सम्राट जान का अधिकार पत्र था ये ओरल था। पहले आप पुरानी फिल्में देखते होंगे तो उसमें वो आता है ना, डुगडुगी बजाता है, सुनो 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 ये आदेश आया है, तो ये ओरल आदेश था कहीं ना कहीं। इसका लिखित फॉर्म आया कब? सिक्सटीन एटी नाइन में, सोलह सौ नवासी में इसका लिखित प्रारूप आया। और जब इसका लिखित प्रारूप आया तो उसे क्या कहा गया? इसका मौलिक अधिकारों का लिखित प्रारूप जब आया तो लिखित प्रारूप कहलाया बिल ऑफ राइट। क्या कहते हैं? Bill of right, bill of right कहा जाता है उसे। तो बिल ऑफ राइट, ठीक। तो ये बिल ऑफ राइट जो आया ये भी आया ब्रिटेन में ही। ये मौलिक अधिकारों का लिखित प्रारूप था, ये प्रारूप ओरल था, ये लिखित नहीं था। लिखित प्रारूप आया सोलह सौ नवासी सोलह सौ नवासी में, और दुनिया में पहला देश ब्रिटेन बना जिसने मौलिक अधिकारों पर चर्चा प्रारंभ की और अपने नागरिकों को कुछ मौलिक अधिकार दिए। इस चीज को देख करके यूरोप के कुछ और देशों में भी इस चीज को लेकर के संघर्ष प्रारंभ हुआ, और वो संघर्ष ब्रिटेन के बाद प्रारंभ हुआ। कहां पर? वो संघर्ष प्रारंभ हुआ फ्रांस में। कहां पर प्रारंभ हुआ? फ्रांस में प्रारंभ हुआ। और फ्रांस में सत्रह सौ नवासी में जनता इस कदर विरोध पर आ गई कि मजबूर होकर के फ्रांस की सरकार को वहां के नागरिकों के लिए अधिकार की व्यवस्था करनी पड़ी। तो सबसे पहले ब्रिटेन बारह सौ पंद्रह, फिर लिखित रूप में सोलह सौ नवासी सोलह सौ नवासी और फिर फ्रांस में सत्रह सौ नवासी में यह प्रारूप आया। कहां पर? फ्रांस में। जब फ्रांस में आया तो यहां के सम्राट इस समय थे लुई चौदहवें। कौन थे? लुई चौदहवें। लुई चौदहवें थे यहां के सम्राट। इन्होंने इस मौलिक अधिकार को का पालन नहीं किया। सबसे इंटरेस्टेड बात है कि एक ऐसा देश, एक ऐसा देश जहां का राजा लुई फोर्टीन, लुई चौदहवें इस मौलिक अधिकारों का पालन न करने के कारण इन्हें फांसी पर चढ़ाया गया। एकमात्र ऐसा देश जहां के राजा, जहां के सम्राट को मौलिक अधिकारों का पालन न करने के कारण लुई चौदहवें को फांसी पर चढ़ाया गया और इन्हें फांसी पर इसी वर्ष चढ़ाया गया सत्रह सौ नवासी में, ठीक, सत्रह सौ नवासी में इन्हें फांसी पर चढ़ाया गया। तो ये रहा ब्रिटेन सबसे पहले, उसके बाद फ्रांस, जो ये भी यूरोप का ही देश है। ब्रिटेन को देख करके यहां भी डिमांड उठी और मजबूर होकर के सत्रह सौ नवासी में वहां की सरकार को नागरिकों को मौलिक अधिकार देना पड़ा और वहीं के सम्राट लुई चौदहवें को मौलिक अधिकारों का अनुपालन न करने के कारण, उसे एक्सेप्ट न करने के कारण क्या किया गया, फांसी पर लटकाया गया सत्रह सौ नवासी में। ओके, अब आते हैं हम भारत के संविधान पर। तो भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों को अमेरिका के संविधान से कॉपी किया गया। कहां से कॉपी किया गया है? अमेरिका के संविधान से। तो अमेरिका के संविधान में क्या मौलिक अधिकार था? अमेरिका के संविधान का निर्माण हुआ कब? सत्रह सौ छिहत्तर से प्रारंभ हुआ इसका निर्माण। लेकिन जो संविधान सत्रह सौ छिहत्तर में बनाया गया, ठीक, अब आप यहां आ जाइए, अमेरिका के विषय में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि भारत के संविधान में जो मौलिक अधिकार आया वो कहां से आया? यू एस ए के संविधान से आया। तो यू एस ए की बात करते हैं, अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका। अमेरिका का संविधान बना सत्रह सौ छिहत्तर में, वो बनना प्रारंभ हुआ सत्रह सौ छिहत्तर। जो कॉन्स्टिट्यूशन यू एस ए में सेवनटीन सेवेंटी सिक्स में बिल्ड हुआ या डेवलप हुआ, उस कॉन्स्टिट्यूशन में मौलिक अधिकारों की कोई चर्चा नहीं थी। ठीक, तो इसमें फंडामेंटल राइट्स नहीं थे। और जब ब्रिटेन में यह व्यवस्था बनी और फ्रांस जैसे देशों में यह व्यवस्था बनने लगी, नवासी में फ्रांस में भी फंडामेंटल राइट्स की चर्चा हुई, सोलह सौ नवासी में ब्रिटेन में यह व्यवस्था कंटिन्यू हो गई, रिटर्न रूप में आ गई। तो यू एस ए की गवर्नमेंट को भी इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना ही पड़ा और यू एस ए की गवर्नमेंट ने सेवनटीन नाइंटी वन, कब? सत्रह सौ इक्यानवे में, सत्रह सौ इक्यानवे में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया और उस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स को जोड़ा। कब जोड़ा? फंडामेंटल राइट्स जिस देश से हमने लिया था उस देश के मूल संविधान, जो रियल संविधान वहां बनाया गया था, उसमें फंडामेंटल राइट्स नहीं थे, उसे अमेरिका ने जोड़ा कब? सत्रह सौ इक्यानवे, सेवनटीन नाइंटी वन में। ठीक, जल्दी से इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर इसके आगे हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पे आते हैं कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार जोड़ा गया तो कैसे जोड़ा गया, कौन इसके लिए उत्तरदायी है। ओके फ्रेंड्स, जल्दी से आइए इसके इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए। ठीक, ओके, ठीक, हम इसे हटाते हैं, इसे एक बार लाइटली रिपीट करते हैं कि हम यू एस ए के संविधान को ही रिपीट करेंगे। यहां मौलिक अधिकार नहीं था, कब आया? सेवनटीन नाइंटी वन में यू एस ए के संविधान में। तो हमारे यहाँ संविधान में चीजों के लिए काम करने के लिए, हर स्टेप पे काम करने के लिए, हर सेक्शन पे काम करने के लिए एक एक कमेटियां बनाई गई थी, हमने आपको पहले ही बताया। तो मौलिक अधिकार पे काम करने के लिए भारत में कमेटी बनी सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में, सरदार पटेल साहब की अध्यक्षता में बनी कौन सी समिति? मौलिक अधिकार समिति, फंडामेंटल राइट समिति, मौलिक अधिकार समिति बनाई गई। और इस मौलिक अधिकार समिति ने जो सुझाव दिया वो ये सुझाव था कि अमेरिका के मौलिक अधिकार को कॉपी किया जाए भारत में, और संविधान सभा द्वारा इनके इस सुझाव को स्वीकार कर लिया गया। एक समिति बनी थी सरदार पटेल की अध्यक्षता में जो रियल कमेटी थी, और एक समिति और बनाई गई थी वो थी जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में। किसकी? जे बी कृपलानी साहब की अध्यक्षता में। तो ये सब कमेटी थी, ये कौन सी? उप समिति थी। क्लियर? ये सब कमेटी थी और उप समिति कहते हैं आप। एक समिति बनी सरदार पटेल की अध्यक्षता में, एक समिति बनी जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में, और इन्हीं की सिफारिश पर भारतीय संविधान के भाग तीन में, कहां पर? भारतीय संविधान के भाग तीन में, पार्ट थ्री पार्ट थ्री में आर्टिकल कहां से, आर्टिकल बारह से पैंतीस तक, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई और भारतीय संविधान के द्वारा भारतीय संविधान के द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे। कितने? सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे। ठीक, सात फंडामेंटल राइट्स थे। लेकिन वर्तमान समय की अगर बात देखें तो वर्तमान समय में ये सात नहीं है। वर्तमान की बात करें अगर आप, वर्तमान समय में, वर्तमान समय पर प्रेजेंट टाइम में मात्र सात की जगह पर कितने हैं? छह मौलिक अधिकार। कितने हैं? छह बचे। एक मौलिक अधिकार निकाल दिया गया और वो मौलिक अधिकार जो निकाला गया वो है संपत्ति का अधिकार। कौन सा मौलिक अधिकार? संपत्ति का अधिकार। जब हम मौलिक अधिकारों को step by step article by article पढ़ेंगे तो यहाँ डिफाइन करेंगे कि मौलिक संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद तीस में था तो क्या, इकतीस में था क्या किया गया, नाइनटीन एफ में था तो उस, उसमें क्या था। बट अभी यह जान ले कि सात मौलिक अधिकार हमें मिले थे, वर्तमान समय में कितने हैं? छह हैं। एक को वहां से निकाल दिया गया, संपत्ति का अधिकार। जब ये निकाला गया तो कहां गया? संपत्ति का अधिकार जब निकाला गया, प्रॉपर्टी का राइट निकाला गया, राइट टू प्रॉपर्टी, तो इसे आर्टिकल तीन सौ कहां पर, आर्टिकल तीन सौ ए में, तीन सौ ए में ऐड किया गया और ये फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार की जगह पे अब क्या बन गया है? अब ये मौलिक अधिकार की जगह पर एक लीगल राइट या कानूनी अधिकार बन चुका है। क्लियर? तो एक बार फिर रिपीट करते हैं हम इसे कि भारत में मौलिक अधिकार लिया गया अमेरिका के संविधान से और मौलिक अधिकारों पर काम करने के लिए दो समितियां बनी थी। एक समिति सरदार पटेल की अध्यक्षता में और दूसरी समिति जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में, वाइस कमेटी थी या उप समिति थी। इन दोनों समितियों के सुझाव पर भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार शामिल किया गया और भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन है। अनुच्छेद बारह से लेकर के अनुच्छेद पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। ठीक, तो जब संविधान सभा द्वारा मौलिक अधिकार शामिल किए गए तो कुल सात मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में शामिल रहे। लेकिन वर्तमान समय की बात करें तो सात मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के द्वारा नहीं मिले हुए हैं। वर्तमान समय में मात्र छह मौलिक अधिकार हैं और वो छह मौलिक अधिकार कहां पे हैं? वो छह मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में इसलिए हैं क्योंकि एक मौलिक अधिकार जो संपत्ति का अधिकार हुआ करता था उसे जो है निकाल करके अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत क्या बना दिया गया है, उसे अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत जो है लीगल राइट बना दिया गया है। कौन सा अधिकार हो गया है वो? लीगल राइट, मतलब कानूनी अधिकार हो गया है। ओके फ्रेंड्स, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए ताकि इसके आगे हम बढ़ सकें, क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती रही हैं कि भारत में मौलिक अधिकारों की मांग कब से उठी, किस नेता ने सबसे पहले मांग की या किस नेता ने कब मांग की, ये सारे प्रश्न भी बनते हैं, क्योंकि सिर्फ यहीं तक मौलिक अधिकारों का इतिहास नहीं है। ये तो बेसिक लेवल पे मैंने मौलिक अधिकारों को बताया। भारत में भी मौलिक अधिकारों का इतिहास बहुत पुराना है और इसकी डिमांड बहुत पहले अठारह सौ पंचानवे अठारह सौ पचानवे से ही शुरू हो गई थी। तो जल्दी से इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे क्लास को फॉरवर्ड करते हैं। ओके, ठीक है, साफ करें इसे। ओके, ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हमको अब आगे क्या चर्चा करनी है कि भारत में मौलिक अधिकारों की मांग कब से हुई, किसने सबसे पहले की और कैसे कैसे मौलिक अधिकार भारतीय संविधान तक पहुंचा और क्या वह भारतीय संविधान का मूल भाग रहा या बाद में जोड़ा गया। क्योंकि आपने अभी देखा कि जिस देश के संविधान से हमने मौलिक अधिकारों को लिया था उसके रियल कॉन्स्टिट्यूशन में, मौलिक कॉन्स्टिट्यूशन में, फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन में वो नहीं था, मौलिक अधिकारों की चर्चा नहीं की गई थी। ठीक, तो भारत में सबसे पहले मांग उठी कब? सेवन एटीन नाइंटी फाइव में। कब? अठारह सौ पंचानवे में। और यह मांग उठाई गई किसके द्वारा? यह मांग उठाई गई विधायिका के सदस्यों के द्वारा। ठीक, विधायिका के सदस्यों के द्वारा। ये विधायिका के सदस्य कौन थे? ठीक, लेजिस्लेशन बॉडी के जो मेंबर थे। देखिए, मैंने पहले भी बताया constitutional development में कि सरकार को चलाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद हुआ करती थी और केंद्र में क्या थी? विधायिका थी, एक ऐसी संस्था जो संसद की तरह थी। ठीक, तो उस संसद में जो भारतीय सदस्य थे उन्होंने सबसे पहले अठारह सौ पचानवे में फंडामेंटल राइट्स की डिमांड की। और उसके बाद अगर आप आए तो कब? उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ सत्रह में भारत में उन्नीस सौ सत्रह में कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था, सत्रह में भी हुआ और उन्नीस सौ सत्रह से लेके उन्नीस सौ उन्नीस तक ये वो ड्यूरेशन रहा जब कांग्रेस ने अपने मंच से, क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ सत्रह तक आते आते कांग्रेस काफी भारतीय समाज में पकड़ बना चुकी थी और उन्नीस सौ सत्रह से उन्नीस तक कांग्रेस ने अपने मंच से, ये समय वो रहा जब कांग्रेस ने अपने मंच से, कांग्रेस के मंच से, कांग्रेस द्वारा, ठीक, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो नेशनल मूवमेंट के लिए जो है प्रयासरत थी, तो उसके मंच से ये पहली बार कब? उन्नीस सौ सत्रह में, और उन्नीस सौ सत्रह से शुरू हुआ तो उन्नीस सौ उन्नीस तक फंडामेंटल राइट्स की मांग की जाती रही। लेकिन यहां पर भी अंग्रेजों के द्वारा कोई रिस्पॉन्स नहीं किया गया। और इसके बाद उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पच्चीस में भारत में एक जो है नेता थी, समाज सुधारक थी, जिनको हम एनी बेसेंट के नाम से जाने जानते हैं। ठीक, एनी बेसेंट ने क्या किया था? एनी बेसेंट ने एक आंदोलन चलाया था जिसे कॉमनवेल्थ आंदोलन कहते हैं। ठीक, कॉमनवेल्थ ऑफ फॉर इंडिया। तो इस मंच से, किससे? कॉमनवेल्थ से, कॉमनवेल्थ के मंच से, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया का जो था मूवमेंट था, इस मूवमेंट के दौरान इन्होंने क्या किया? भारत के लिए, भारत की जनता के लिए मौलिक अधिकारों की मांग उठाई। लेकिन यहां पर भी उन अंग्रेजों के कानों में तेल नहीं पड़ा, उन्हें सुनाई नहीं दिया। और उन्नीस सौ अट्ठाईस नाइनटीन ट्वेंटी एट में नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू नहीं बल्कि मोतीलाल नेहरू, कौन? मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी जिसे आप नेहरू रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? Nehru report. Nehru report, Nehru report के माध्यम से इन्होंने मौलिक अधिकारों की मांग की। उन्नीस सौ अट्ठाईस में पंडित मोतीलाल नेहरू ने जो नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, इस नेहरू रिपोर्ट के माध्यम से पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग की। लेकिन यहां भी कुछ कोई बात नहीं सुनी गई, क्योंकि मोतीलाल नेहरू के इस रिपोर्ट को जेनिंग्स ने कहा था कि ये कूड़ा है और उसे डस्टबिन में फेंक दिया था। तो मोतीलाल नेहरू ने भी इसकी डिमांड की नाइनटीन ट्वेंटी एट में नेहरू रिपोर्ट के माध्यम से। उसके बाद नाइनटीन थर्टी वन में जो सेकंड राउंड टेबल सिटिंग थी, दूसरा गोलमेज सम्मेलन, क्या था? गोलमेज सम्मेलन, गोलमेज सम्मेलन, गोलमेज सम्मेलन के दौरान भी गांधी जी के द्वारा यह मांग उठाई गई। कब? नाइनटीन थर्टी वन में, उन्नीस सौ इकतीस गोलमेज सम्मेलन जो ब्रिटेन में हुआ था। कुल तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, उसमें दूसरे में गांधी जी ने भाग लिया था कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में। तो इस गोलमेज सम्मेलन में गांधी द्वारा, किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा, गांधी जी के द्वारा यह मांग उठाई गई। गांधी जी के द्वारा यह मांग उठी मौलिक अधिकारों की। लेकिन यहां भी कोई बात नहीं बनी। तो उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस ने फिर एक बार पलटवार किया। नाइनटीन थर्टी फोर में कांग्रेस ने इस रिपोर्ट, इस डिमांड को काफी ज्यादा हाइपो दिया, काफी ज्यादा अप किया, और कांग्रेस के उस रिपोर्ट और इस डिमांड के बाद नेहरू रिपोर्ट और उन्नीस सौ चौंतीस में फिर जब कांग्रेस ने इसकी मांग को दोहराया, उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस द्वारा इसका फिर से जो है जोरदार मांग पकड़ाई गई, क्योंकि उन्नीस सौ चौंतीस तक कांग्रेस का रुख बदल चुका था और उन्नीस सौ सत्रह से उन्नीस के काफी आक्रामक कांग्रेस हो चुकी थी उन्नीस सौ चौंतीस आते आते नाइनटीन थर्टी फोर तक। तो कांग्रेस ने जब इसे जोरदार तरीके से उठाया तो यहां पर जो मांग उठाई गई इसे भी अस्वीकार कर दिया गया। किसके द्वारा? कांग्रेस की इस मांग को उस समय संसद में रखा गया और संसद के द्वारा एक कमेटी बनाई गई, संसद समिति बनी।
और इस कमेटी ने फंडामेंटल राइट्स की मांग को रिजेक्ट कर दिया। और जब इस समिति ने मांग को रिजेक्ट कर दिया तो लोगों ने वेट किया नाइनटीन थर्टी फाइव तक, उन्नीस सौ पैंतीस तक, कि उन्नीस सौ पैंतीस में जो सुधार का अधिनियम आना है क्या पता उसमें मौलिक अधिकार आए। लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में भी मौलिक अधिकारों की कोई जगह नहीं थी। क्लियर? नाइनटीन थर्टी फाइव का जो एक्ट आया था, इस एक्ट में भी मौलिक अधिकारों की कोई चर्चा नहीं की गई। तो अंततः अंग्रेजों के द्वारा भारत में मौलिक अधिकारों की कोई व्यवस्था नहीं बनाई गई। और इसके बाद जब नाइनटीन फोर्टी सेवन में भारत स्वतंत्र होता है तो आते हैं हम स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के बाद तो स्वतंत्रता के बाद इसके पहले ही आपके यहां संविधान सभा का गठन हो चुका था नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। तो संविधान सभा ने मौलिक अधिकारों पर विचार किया और संविधान सभा ने दो समितियां बनाई, एक सरदार पटेल की अध्यक्षता में, सरदार पटेल की अध्यक्षता में मौलिक अधिकार समिति, फंडामेंटल कमेटी, ठीक, फंडामेंटल राइट कमेटी, और दूसरी समिति बनी जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में। किसकी? जे बी कृपलानी की अध्यक्षता में। और इन दोनों ने, इन दोनों समितियों ने मिलकर के जो रिकमेंड किया उसी में मौलिक अधिकारों की चर्चा की गई और उसी के द्वारा मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया। और भारतीय संविधान के भाग तीन में, कहां पर, पार्ट थ्री, बार बार यह सवाल बना हुआ है कि भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों की चर्चा है, तो भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों की चर्चा है। और इस भाग तीन में आर्टिकल कहां से, आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर के आर्टिकल थर्टी फाइव तक, कहां तक, थर्टी फाइव, अनुच्छेद पैंतीस तक। तो भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेके अनुच्छेद पैंतीस तक मौलिक अधिकारों की चर्चा है। क्लियर? तो इसके द्वारा हम लोगों ने क्या पढ़ा, भारत में मौलिक अधिकारों का इतिहास और विश्व में मौलिक अधिकारों का इतिहास। तो जो कुछ आपके एग्जाम में आएगा, अगर यहां इस सेक्शन से सवाल बन बनाने की वो कोशिश करते हैं तो इससे बाहर एक सवाल जाने की कोई संभावना नहीं है। तो भारत में मौलिक अधिकारों का इतिहास और विश्व में मौलिक अधिकारों का इतिहास, ये दोनों चीजें आपने इस लेक्चर में कंप्लीट की। इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे, भारत के संविधान में जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं उनमें क्या क्या बातें बताई गई हैं, इस पे कंटिन्यू करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you, thank you for watching. और मैं उम्मीद करूंगा कि आप मैक्सिमम से लोग मुझे अपने कमेंट में कमेंट करेंगे, बताएंगे कैसा लगा आपको लेक्चर, और साथ ही साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मैं पहुंच पाऊं। Okay friends, thank you.